मानो या ना मानो लेकिन आप एक जीनियस हो सकते हो जरूरी नहीं है कि आपने बड़े से ग्लासेस पेन रखे हो तो ही आप एक जीनियस हो आज इस वीडियो के खत्म होने पर आपको शायद पता चल जाए कि आप एक जीनियस हो या नही क्या आप जानते हो कि हाली में साइंटिस्ट ने इंसान में मौझूद कुछ ऐसे ट्रेट्स यानि ऐसे लक्षणों का पता लगाया है जिससे आप ये जान सकते हो कि आप एक जीनियस हो या नही मैं आज आपको कुछ ऐसी आत्तों के बारे में बताऊंगा जो अगर आप में हैं तो आप साइंटिफिकली एक जीनियस हो ये बात पूरी तरह से सच है क्योंकि साइंटिस्ट को इसके बारे में कई सालों की रिसर्च के बात पता चला है इस वीडियो को शुरू से लेकर लास जीनियस हो क्योंकि जो लोग जीनियस होते हैं वो कुछ ना कुछ ना कुछ अलग करने की कोशिश करते हैं उन्हें बाकी लोगों की तरह साधी सिंपल लाइफ पसंद नहीं होती इसलिए वो कुछ ना कुछ क्रियेटिव करने की कोशिश करते रहते हैं ऐसे इंसान किसी भी नए काम को आसानी से कर सकते हैं लेजीनेस आप मानो या ना मानो लेकिन ये बास scientifically proved हो चुकी है कि जो लोग brilliant और genius होते है वो औरों के मकाबले ज्यादा lazy होते है इसका एक scientific reason भी है जो खाना खाके आपके शरीर को energy मिलती है उस उर्जा का 20% आपका दिमाग यूज करता है genius जब अपना काम कर रहा होता है तो उसका दिमाग औरों से ज़्यादा energy यूज करता है और इस वज़ा से उसका दिमाग जल्दी ठक जाता है और इसलिए वो थोड़ा lazy हो जाता है इसलिए genius अपने किसी अकेला ही गुजारना पसंद करते हैं और गुरूप सेटिंग्स में वो uncomfortable feel करते हैं उनकी thinking complex होती है और इसलिए वो society में घुलना मिलना उतना पसंद नहीं करते हैं उनके interest और shock बाकी society members से अलग होते हैं कई studies में ये पता चला है कि intelligence people are less social staying informed ये genius लोगों की सबसे common habit है कि उन्हें हमेशा कुछ ना कुछ नया जानने की खौईश होती है जितना हो सके वो उतनी information collect करते हैं अगर आपको रात को देड़ तक जागने की आदत है तो हो सकता है कि आप एक genius हो genius रात को इसलिए जाकता है क्योंकि उसे knowledge और information की भूक रहती है हो सकता है वो internet के थूरू information गेन करेगा या फिर book के थूरू ज्यादा तर genius है इसको रात को नावल पढ़ने की आदत होती है इसने दिन भर में क्या किया और कल क्या करने वाला है इसकी planning वो रात को ही कर लेता है रात को देर से सोना ये एक genius की निशानी है महान scientist निकोला टेसला वो दिन में सिर्फ दो घंटे सोते थे blue eyes ये तो आपको पता ये होंगा कि इस दुनिया की 700 करोड की आबादी में से सिर्फ 8% लोगों के पास ही blue eyes होती है कई research के थुरू ये पता चला है कि जो लोगों के पास blue eyes होती है वो ज़्यादा रनने तिक विचारक होते है nail sign अगर आपके अंगोटे में इस तरह का sign है तब आपकी intelligence औरों के मुकाबले बहुत high है ये एक fact है कि बहुत कम लोगों में ये होता है talking to yourself geniuses खुश से बात करना पसंद करते हैं अगर आप एक genius हो तो आप गहराई में सोचोंगे और इस दोरान आप खुश से बात करोंगे scientific research के अनुसार खुश से बात करने से मानसिक तनाव भी कम होता है आपको झाल झाल झाल